श्राम आलेकुम रह्मितुलाहि वरकातों अभी ग्यारा सत्रा हो गये तो कहीं रोके थे उदर लोग ने कहा के ये सेफ जड़ा नहीं है तो आगे अभी तीस पर दो किलोमेटर में गाउं है उदर जाके उस्टाहर जाने तो बस उदर से अभी तो 9 बज़े निकले थोड़ा बहारी इलाखा है रहने के बज़े से एक चीज बता रहा हूं कि यह कुछ आवाज आ रही है यह है मैंने यह बताऊंगा यह पेट्रोलियम रिफाइनरी कंपनी है इधर जो कुरूड आयल मिलता है उसको लेके आकर फाइन पेट्रोल बनाते हैं और फाइन पेट्रोल बनान के बाद हमारे हिंदुस्तान को और दुसरे दुसरे मुल्कों को जाता है और यह जो देख रहे हैं जो चिराख की तरह जल रहा है वह कुरूड आयल में वेस्ट आयल रहता है उसको हवा में जला देते हैं यह प्रजर से जल रहा है इतना आवास कर रहा है तो यह भी वह जो बचा हुआ अभी उदर भी देख सकते हैं अभी उदर भी जल रहा है यहां सब कुछ मतलब जो वेश्ट आयल होता है उसको जला देते हैं बस आप लोग दुआ कीजिए अभी हमारा 15 या 17 किलोमेटर का खफर है हम कोशिश करेंगे के साड़े बारा एक बज़े तक पहुंच इंशाला बात थोड़ी देर आराम करेंगे और हम थोड़ा ज्यादा चला रहे हैं इसलिए कि रम्दान आ रहा है तो बस रम्दान के रोजे माच होते हैं तो बंदर अपास पहुंचने के बाद वो दफ्स सफेरी लेंगे इंशाला आप लोग दुआ करते रहे हैं अल्लाह लेकिन उनको फिर भी दिखाई नहीं देते हैं ट्राफिक भूध है आप देख सकते हैं हम अभी भूके हुए हैं तो रुपकर वीडियो निकाल रहे हैं कि आप लोग देख सकें मैं बस रही चाता हूं कि आप लोग दुआ कीजिए इस्टाता हूं सलाम आलेकुम रहुत अ आंदाई पर कर दो